Good morning everyone. Welcome to all of you. This is Pooja. Dear students, today we are starting next topic that is RNA world. इस वीडियो में हम सभी लोग पढ़ेंगे RNA world hypothesis. RNA world hypothesis को फर्स्टली इसका कॉन्सेप्ट किसने दिया, किसने इसे प्रूव किया और RNA world टर्म किसने दिया, RNA world यानी कि आर एन RNA की दुनिया क्या है, इन सारे पॉइंट्स के बारे में बात करेंगे। इससे पहले मैं बता दूं कि प्रीवियस वीडियो में हम सभी लोग पढ़ चुके हैं कि RNA as a genetic material, RNA किस तरीके से जेनेटिक मटेरियल की तरह वर्क करता है एंड किन किन साइंटिस्ट ने इसे एक्सपेरिमेंटली प्रूफ किया था, तो इनके एक्सपेरिमेंट्स को हम लोग प्रीवियस वीडियो में देख चुके हैं। अगर आपने प्रीवियस वीडियो नहीं देखा है तो first of all go previous video and then after move this video, जिससे कि आपको चीज़ें अच्छे से समझ में आ सकें। कोई भी टॉपिक को अच्छे से समझने के लिए उसकी कनेक्टिविटी को बनाए रखना एंड उसको लिंकिंग को बनाए रखना बहुत ज़रूरी होता है। ये बात मैं आपसे हर वीडियो में बोलती हूँ कि आप प्रीवियस वीडियो ज़रूर देखा करें, जिससे आपके माइंड में एक कनेक्टिविटी बन जाए, एक कंटिन्यूटी बन जाए कि आपने प्रीवियस वीडियो में क्या पढ़ा था और आपको इस वीडियो में क्या पढ़ने वाले हैं, क्योंकि बहुत सारे टर्म्स एंड बहुत सारी चीज़ें प्रीवियस वीडियो से जुड़ी हुई होती हैं। जो चीज़ें हम लोग प्रीवियस वीडियो में डिस्कस कर चुके होते हैं उन्हें यहाँ पर उतना डिटेल में तो नहीं डिस्कस कर सकते, है ना। तो आप प्रीवियस वीडियो को ज़रूर देखें। So let's now start RNA world. RNA world क्या है कि जो आरएनए है ये तो जेनेटिक मटेरियल है ही। हम लोगों ने प्रीवियस वीडियो में देखा कि बहुत सारे वायरसेस में ये जेनेटिक मटेरियल की तरह वर्क करता है। इसके साथ साथ हमने देखा कि आरएनए की अदर जो प्रॉपर्टीज़ थी like coding, decoding, gene expression, gene regulation and catalytic properties, है ना, इन सभी प्रॉपर्टीज़ को ऑलरेडी हम लोग अच्छे से पढ़ चुके हैं वन बाय वन करके डिटेल में। बट यहाँ पर मेनली बात करेंगे कि RNA world टर्म को किसने यूज़ किया, क्या था RNA world, आरएनए की दुनिया क्या थी, इससे पहले क्या जेनेटिक मटेरियल आरएनए हुआ करता था, अगर आरएनए हुआ करता था तो क्यों, है ना। ये सारे पॉइंट्स यहाँ पर क्लियर करेंगे हम लोग। RNA world hypothesis का जो फर्स्ट कॉन्सेप्ट था, है ना, सबसे first time RNA world hypothesis का कॉन्सेप्ट 1960 में Francis Crick and Carl Woese and L Orgel ने दिया था।
It is proposed that the earlier life forms might have used RNA alone for the storage of their genetic material. उन्होंने बताया कि एक कॉन्सेप्ट दिया और बताया कि जो अर्लियर लाइफ फॉर्म्स थी, यानी कि जब लाइफ ऑफ ओरिजिन हो रहा था उस समय जो आरएनए था ये एंजाइम की तरह भी वर्क कर रहा था, ये प्रोटीन की तरह भी वर्क कर रहा था। इसके साथ साथ आरएनए जो है जेनेटिक मटेरियल को भी स्टोर करता था, है ना, जेनेटिक मटेरियल को स्टोर करता था। और जब भी ऑर्गेनिज्म की नेक्स्ट कॉपी का फॉर्मेशन होता था या वो फिशन करता था तो उसकी जो नेक्स्ट जनरेशन होती थी उसमें उनके पेरेंट के जो जेनेटिक इंफॉर्मेशन थी वो पास आउट होती थी। तो ये बताया उन्होंने। उसके बाद एक साइंटिस्ट हमारे आए, that is Walter Gilbert. Walter Gilbert ने RNA world टर्म दिया। आपसे कई बार क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि RNA world जो टर्म है इसको किसने दिया था, तो RNA world जो टर्म है इसको वाल्टर गिलबर्ट ने दिया था। वाल्टर गिलबर्ट एक हार्वर्ड मॉलिक्यूलर बायोलॉजिस्ट थे जिन्होंने first time RNA world term को यूज़ किया एंड उन्होंने अपने RNA world hypothesis में हाइपोथेसिस को 1986 में पब्लिश किया, है ना। जो इन्होंने RNA world आर्टिकल लिखा था उसको 1986 में पब्लिश किया और उन्होंने अपने हाइपोथेसिस में क्या लिखा, the hypothesis says that the DNA later became the genetic material as a result of the evolution since RNA was relatively unstable molecules. उन्होंने कहा कि जो आरएनए है, आरएनए से ही डीएनए का एवोल्यूशन हुआ है। सबसे पहले जेनेटिक मटेरियल आरएनए हुआ करता था, बट आरएनए अनस्टेबल मॉलिक्यूल्स था, यानी कि ये अनस्टेबल होने के कारण इसकी मॉलिक्यूलर स्ट्रक्चर्स में चेंजेस आए, इसने अपने मॉलिक्यूलर स्ट्रक्चर्स में मॉडिफिकेशन कर लिया और आरएनए चेंज हो गया डीएनए में। अभी आपको वन बाय वन इसके कैरेक्टरिस्टिक फीचर्स को लेकर समझाएंगे कि कैसे आरएनए की मॉलिक्यूलर स्ट्रक्चर्स में चेंजेस हुए, कैसे इसने अपनी प्रॉपर्टीज़ को लूज़ करके अपनी प्रॉपर्टीज़ को डीएनए में चेंज कर लिया। Now according to the RNA world hypothesis, about 4 billion years ago, the RNA was the only primary living substance, largely because of the RNA's ability to function as both the genes and the enzymes. Okay, genes and the enzymes. आज से लगभग 4 बिलियन ईयर्स एगो जो आरएनए था वो दोनों दोनों ही प्रॉपर्टीज़ को शो करता था, यानी कि जो आरएनए था इसके पास दोनों ही फंक्शन हुआ करते थे, जेनेटिक इन्फॉर्मेशन को भी स्टोर करता था एंड इसके साथ साथ ये एंजाइम्स की तरह भी वर्क करता था। ये उस समय जब आज से फोर बिलियन ईयर्स एगो, उस समय जो आरएनए था ये only single primary living substance था, है ना। कहने का मतलब है कि उस समय उस समय आरएनए ही एक ऐसा मॉलिक्यूल्स था जो हर एक लिविंग सेल्स में प्रेजेंट था और वह एंजाइम की तरह वर्क करता था। इसके साथ साथ जेनेटिक इन्फॉर्मेशन को भी स्टोर करता था, यानी कि जीन्स की तरह भी वर्क करता था। नाउ अब देखेंगे कि आरएनए के पास क्या क्या प्रॉपर्टी हैं, कैसे वह एंजाइम की तरह काम कर रहा था और किस तरीके से वो जेनेटिक मटेरियल है। सो फर्स्ट प्रॉपर्टीज़ इज़ जो आरएनए है ये क्या है, कोडिंग आरएनए। यानी कि अगर टाइप्स ऑफ आरएनए की बात करें तो बहुत सारे टाइप्स के आपको और आरएनए देखने को मिलेंगे, है ना। लेकिन जो हमारे पास मेन आरएनए है क्या थ्री टाइप्स के, messenger RNA, transfer RNA, ribosomal RNA, है ना। तो जो मैसेंजर आरएनए है ये क्या करता है, इन्फो जेनेटिक इन्फॉर्मेशन को कोड करता है, यानी कि इसके पास जेनेटिक इन्फॉर्मेशन होती है। एडाप्टर आरएनए क्या करता है, डिकोडिंग का काम करता है, है ना। जो जेनेटिक इन्फॉर्मेशन है उसे डिकोड करके प्रोटीन का फॉर्मेशन करवाएगा। एंड राइबोसोमल आरएनए भी हेल्प करता है, ये स्ट्रक्चरल स्ट्रक्चरल राइबोसोम भी का फॉर्मेशन करता है। इसके बाद आपसे बहुत बार क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि जो आरएनए हैं, जो डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के मेन हमारे पास जो थ्री आरएनए हैं, like messenger RNA, transfer RNA and ribosomal RNA, इनके कंसंट्रेशन कंसंट्रेशन की बेसिस पे इनका सीक्वेंस क्या है, है ना। तो सबसे ज़्यादा कंसंट्रेशन किसका है, राइबोसोमल आरएनए का है, फिर ट्रांसफ़र आरएनए का and then after messenger RNA का है। क्लियर। एंड अगर ये पूछा जाए कि डेंसिटी किसकी सबसे ज़्यादा है, सॉरी यहाँ पर आप लिख लीजिए डाइवर्सिटी, क्या डाइवर्सिटी सबसे ज़्यादा किस आरएनए में देखने को मिलती है, तो सबसे ज़्यादा डाइवर्सिटी आपको देखने को मिलेगी। On the basis of diversity is a sequence of RNA is firstly messenger RNA, सबसे पहले मैसेंजर आरएनए का, then after transfer RNA and then after ribosomal RNA, है ना। तो जो मैसेंजर आरएनए है इसमें हमें बहुत सारी डाइवर्सिटी देखने को मिलती है। तो डाइवर्सिटी के बेसिस पे सबसे पहले आप मैसेंजर आरएनए को रखेंगे, then after transfer RNA. हमारे पास ट्रांसफ़र आरएनए जो कि प्रोटीन फॉर्मेशन में हेल्प करते हैं एंड राइबोसोमल आरएनए।
Now next properties is S I R N A and M I R N A, है ना। ये भी आर एन ए के क्या टाइप्स हैं, S I R N A and M I R N A. This is a role play in P T G S and that means post transcriptionally gene silencing में ये रोल प्ले करते हैं। Okay, and next is S N R N A. S N R N A क्या करता है, processing of messenger R N A and removal of intron. जब वो आर एन ए का आर जब आर एन ए का फॉर्मेशन होता है ना, जब डीएनए से आरएनए का फॉर्मेशन होता है, यानी कि जब मैसेंजर आरएनए का फॉर्मेशन होता है, तब एसएन टाइप का आरएनए आकर वहाँ क्या करता है, ये processing of messenger RNA, messenger RNA की प्रोसेसिंग करवाता है। और इसके साथ साथ जो जो इंट्रॉन पार्ट होता है ना, जो मैसेंजर आरएनए में intron and exon parts present होते हैं, तो ये इंट्रॉन को रिमूव करने में हेल्प करता है। And next is S N O R N A, जो कि प्रोसेसिंग ऑफ राइबोसोमल आरएनए करवाता है, and S C R N A that is protein trafficking में रोल प्ले करता है। Next properties is very very important, that is catalytic properties of RNA. RNA के पास क्या थी, कैटालिटिक प्रॉपर्टीज़ थी। इसको बहुत ही डिटेल में और अच्छे से हम लोगों ने वीडियो सेकेंड में, यानी कि पार्ट सेकेंड में हम लोगों ने अच्छे से पढ़ा था कि जो RNA and DNA genetic material है उसको हम कितने तरीके से डिवाइड कर सकते हैं। वहाँ पर हमने अच्छे से एक्सप्लेन किया था कैटालिटिक आरएनए क्या है एंड इसकी क्या क्या प्रॉपर्टीज़ हैं, है ना। तो कैटालिटिक आरएनए थ्री टाइप्स के हैं, जैसे कि ट्वेंटी थ्री एस आरएनए, है ना। कैटालिटिक आरएनए की जो प्रॉपर्टी है वो किस किस के पास है, twenty three R S N A and peptidyl transferase. Peptidyl transferase enzyme जो है ये भी क्या है, एक आरएनए है, एंड आरएनए पीस ये भी क्या है, कैटालिटिक आरएनए है। And next property is genetic material. जो आरएनए है यह क्या है, जेनेटिक मटेरियल है, यानी कि this is a work as a genetic material in many viruses. बहुत से वायरसेस में जो आरएनए है ये जेनेटिक मटेरियल की तरह वर्क करता है। RNA was independent. RNA independent कब था, जब अर्ली लाइफ फॉर्म ओरिजिन हो रही थी तब आरएनए कैसे वर्क करता था, as a independent. RNA independent की तरह वर्क करता था, मीन्स आरएनए के पास दो तरीके की प्रॉपर्टीज़ हुआ करती थी, है ना। आरएनए के पास दो तरीके की प्रॉपर्टीज़ हुआ करती थी, प्रॉपर्टी ऑफ जेनेटिक मटेरियल, है ना, and properties of enzymatic activity. Properties of enzymatic activity and properties of genetic material, ये दो प्रॉपर्टीज़ के पास हुआ करती थी स्टार्टिंग में, जब earlier origin life of forms हो रहा था, जब ओरिजिन हो रही थी लाइफ की।
बट उसके बाद क्या हुआ, this property was hand over to DNA. इसकी प्रॉपर्टीज़ को हैंड ओवर किसने कर दिया, डीएनए ने। जो जेनेटिक मटेरियल की तरह काम किया करता था आरएनए, इसकी प्रॉपर्टीज़ को डीएनए ने हैंड ओवर कर दिया। तो हैंड ओवर कैसे कर दिया और क्यों किया, सो लेट्स नाउ. जो डीएनए था वो क्या था, absence of two prime OH in deoxyribose sugar. जो हमारे पास आरएनए था इसके सेकेंड प्राइम पर, है ना, इसके सेकेंड प्राइम पर ओएच ग्रुप प्रेजेंट था। बाद में जब यहाँ पर इवोल्यूशन हुआ, है ना, जब यहाँ पर इवोल्यूशन हुआ तब क्या हुआ कि इसने अपने OH आयन को लूज़ कर दिया, है ना, OH को क्या किया इन्होंने लूज़ कर दिया, ऑक्सीजन को इसने लूज़ कर दिया। तो इसके पास जो सेकेंड प्राइम सेकेंड प्राइम कार्बन था, यहाँ पर केवल हाइड्रोजन ग्रुप बचा, है ना, केवल हाइड्रोजन ग्रुप बचा। अब जब यहाँ पर हाइड्रोजन ग्रुप बचा या केवल यहाँ पर हाइड्रोजन बचा, तब यहाँ पर जो फर्स्ट प्राइम है यहाँ से तो नाइट्रोजन बेस बॉन्डिंग कर लेंगे, है ना, नाइट्रोजन बेस बॉन्डिंग कर लेंगे। एंड जो इसका फिफ्थ कार्बन होगा इससे फास्फोरस बाइंडिंग कर लेंगे। एंड थ्री प्राइम का जो कार्बन होगा, ठीक है, यहाँ पर three prime, fourth prime and fifth prime, है ना, तो जो फोर्थ प्राइम का कार्बन है वो अपने नेक्स्ट न्यूक्लियोटाइड के साथ बॉन्डिंग कर लेगा। तो यहाँ पर जब टू प्राइम एच वाला बॉन्ड फ्री रहेगा, है ना, ये किसी के साथ बॉन्डिंग नहीं करेगा, तो यहाँ पर ऑक्सीजन एब्सेंट है, है ना, यहाँ पर ऑक्सीजन मॉलिक्यूल्स नहीं है, ओनली हाइड्रोजन हाइड्रोजन प्रेजेंट है, जिससे ये किसी भी अदर मॉलिक्यूल्स के साथ बॉन्डिंग नहीं कर पाएगा। जब अदर किसी मॉलिक्यूल्स के साथ ये बॉन्डिंग नहीं कर पाएगा तो जो डीऑक्सी राइबोन्यूक्लिक शुगर से ये क्या हो जाएगी, स्टेबल हो जाएगी। इसीलिए इसकी स्ट्रक्चर्स फिक्स हो गई, यानी कि जो डीएनए की जो डीएनए की स्ट्रक्चर्स है, जो इसका डीएनए स्ट्रक्चर्स है, ये क्या हो गया, फिक्स हो गया। इसीलिए जो डीएनए जेनेटिक मटेरियल है वो क्या मोस्ट स्टेबल है। बट आरएनए के पास ओएच ग्रुप फ्री है, जिससे ये अदर मॉलिक्यूल्स के साथ रिएक्शन कर लेता है, इसीलिए ये एंजाइमेटिक की तरह वर्क कर पाता है। तो जो आरएनए शुगर्स है ये क्या है, अनस्टेबल है। तो एक तो ये सबसे बड़ा रीज़न था इनका कि क्यों डीएनए ने हैंड ओवर कर लिया, क्यों डीएनए को प्रेफरेंस मिलने लगा as a genetic material. And second most important reason that is presence of five methyl uracil. जो यूरेसिल प्रेजेंट हुआ करती थी आरएनए में, है ना, आरएनए में जो प्यूरिन यानी कि जो यूरेसिल प्रेजेंट हुआ करती थी, तो यूरेसिल ने क्या किया, फाइव सी एच थ्री यानी कि फाइव मेथाइल के साथ क्या कर लिया, बॉन्डिंग कर लिया, और फाइव मेथाइल के साथ बॉन्डिंग करके इसने थाइमिडीन का फॉर्मेशन कर लिया, थाइमिडीन का फॉर्मेशन कर लिया, जो कि क्या है, थाइमिडीन एक प्यूरिन है, यानी कि डीएनए का नाइट्रोजनस बेस है। तो जब इसने थाइमिडीन का फॉर्मेशन कर लिया तो जो थाइमिडीन है ये मोस्ट स्टेबल नाइट्रोजनस बेस की तरह वर्क करने लगा, यानी कि ये भी स्टेबल रहा, इसकी स्ट्रक्चर्स में फिर फर्दर कोई इस चेंजेस नहीं हुए, है ना। तो ये भी एक इनका बहुत बड़ा रीज़न रहा कि DNA most stable genetic material रहा। And next is due to complementary base pairing DNA repair is easy. And next important reason क्या था कि जो डीएनए में क्या प्रेजेंट होते हैं, कॉम्प्लीमेंट्री बेस पेयर प्रेजेंट होते हैं, कॉम्प्लीमेंट्री बेस पेयर प्रेजेंट होते हैं। That means कि जो डीएनए है, है ना, जो डीएनए है इसके पास ये क्या है, पहली बात तो डीएनए डबल स्ट्रैंडेड है, है ना, डीएनए क्या है, डबल स्ट्रैंडेड है, एंड आरएनए क्या है, सिंगल स्ट्रैंडेड है, है ना, आरएनए सिंगल स्ट्रैंडेड है। तो जब डीएनए डबल स्ट्रैंडेड है तो इसके पास कॉम्प्लीमेंट्री बेस पेयर प्रेजेंट है, तभी तो ये डबल स्ट्रैंडेड है। तो सिंपल सी बात, जब इसके पास कॉम्प्लीमेंट्री बेस पेयर है तो अगर इसमें एरर्स भी कोई हुआ, कोई मिसमैचिंग भी हो गई, तो क्या करेगा, ये रिपेयर कर लेगा, है ना। जब ये रिपेयर कर लेगा तो इस पर म्यूटेशन नहीं होगा। बट आरएनए सिंगल स्ट्रैंडेड है, है ना, इसके पास तो कॉम्प्लीमेंट्री इसके बेस पेयर प्रेजेंट नहीं है। अगर किसी भी बेस पेयर में या किसी भी नाइट्रोजनस बेस में म्यूटेशन हो गया या फिर मिसमैचिंग हो गई आरएनए बनते समय, तो ये तो अपने आप में अपने आप को वो रिपेयर नहीं कर पाएगा, है ना, करेक्ट नहीं कर पाएगा। तो क्या है, जो इसके बाद जो आरएनए से प्रोटीन बनेगी उसमें हमें क्या देखने को मिलेगा, उसमें हमें प्रोटीन्स मिसमैच या फिर नॉन फंक्शनल प्रोटीन का फॉर्मेशन हो सकता है, जिससे हमें क्या मिलेगा, म्यूटेशन मिलेगा, है ना, जिससे क्या होगा, म्यूटेशन काज होगा। तो इसके लिए भी RNA as a genetic material most useful नहीं रहा। And next is properties, that is property of enzymatic, है ना, आरएनए के पास क्या है, एंजाइमेटिक प्रॉपर्टीज प्रेजेंट है। तो catalytic property of RNA, catalytic properties of RNA was hand over to protein. जो आरएनए के पास कैटालिटिक प्रॉपर्टीज़ थी उन्हें हैंड ओवर कर दिया गया प्रोटीन के द्वारा। प्रोटीन के द्वारा क्यों हैंड ओवर कर दिया गया, क्योंकि प्रोटीन की जो अबंडेंस है, है ना, एक सेल में जो प्रोटीन की अबंडेंस है वो क्या है, सबसे ज़्यादा है। एंड प्रोटीन क्या है, मोस्ट फ्लेक्सिबल है, है ना, प्रोटीन क्या है, मोस्ट फ्लेक्सिबल है। एंड प्रोटीन का फॉर्मेशन आरएनए की अपेक्षा ज़्यादा होता है।
क्यों? क्योंकि हमारे पास जो एमिनो एसिड्स हैं वो कितनी हैं, ट्वेंटी टाइप्स की एमिनो एसिड्स हैं जो कि प्रोटीन का फॉर्मेशन करेंगी, है ना, जो क्या करेंगी, प्रोटीन का फॉर्मेशन करेंगी। बट अगर हम आरएनए की बात करें जो प्रोटीन की तरह वर्क करते, वो हमारे पास कितने हैं, six point two seven RNA present हैं। तो इस तरीके से प्रोटीन का अबंडेंस भी ज़्यादा है, प्रोटीन मोस्ट फ्लेक्सिबिलिटी शो करती है एंड प्रोटीन में हमें मोस्ट डाइवर्सिटी देखने को मिलती है। तो इससे क्या हुआ कि प्रोटीन ने आरएनए के जो एंजाइमेटिक प्रॉपर्टीज़ थे उसको हैंड ओवर कर लिया। अब प्रोटीन्स वो सारे फंक्शन को परफॉर्म करने लगी, है ना। तो इसकी एंजाइमेटिक प्रॉपर्टीज़ भी लूज़ हुई और इसके साथ साथ जो आरएनए था अब वो मोस्ट ऑफ सेल्स में जेनेटिक मटेरियल की तरह नहीं है, बट हाँ मेनी वायरसेस में जेनेटिक मटेरियल आरएनए है। तो जेने जो आरएनए है वो जेनेटिक मटेरियल की भी तरह वर्क करता है एंड इसके साथ साथ एंजाइमेटिक प्रॉपर्टीज़ की तरह भी वर्क करता है। तो आई होप आपको यहाँ तक चीज़ें अच्छे से समझ में आई होंगी, है ना। तो बहुत छोटा एक टॉपिक था RNA world, है ना, जिसको हम लोगों ने बहुत शॉर्ट टाइम में समराइज़ करके चीज़ों को समझने की कोशिश की है। तो आई होप आपको ये चीज़ें अच्छे से समझ में भी आई होंगी। कुछ यहाँ पे बहुत डिफ़िकल्ट नहीं है, बट हाँ यहाँ से भी क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं कि यह कैसे जेनेटिक मटेरियल की तरह वर्क करता है एंड इसका एक्सपेरिमेंट किसने किया, है ना, जो एक्सपेरिमेंट की बात हमने प्रीवियस वीडियो में की थी। और इसके साथ साथ क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि RNA world टर्म किसने दिया था, RNA world जो हाइपोथेसिस थी, है ना, इसको कब पब्लिश किया गया, है ना, तो ये भी इम्पोर्टेंट है, आप इसको याद रखना। RNA world पे जो आर्टिकल्स लिखा गिलबर्ट ने, है ना, उसको 1986 में पब्लिश किया गया, तो इसे भी आपको अच्छे से याद रखना है। एंड अगर कॉन्सेप्ट की बात करें कि RNA world कॉन्सेप्ट किसने दिया था, तो वो थ्री साइंटिस्ट थे, क्रिक, कार्ल ऊज एंड एल ऑर्जेल। तो इनके भी आपको नाम अच्छे से याद रखने हैं। तो आपसे यहाँ से क्वेश्चन दो तीन बनते हैं। इसके साथ साथ अगर आपको शॉर्ट नोट्स में लिखने को आ जाता है रिटर्न एग्जाम में, तो यहाँ से आप अच्छे से पीडीएफ को निकाल लीजिए, है ना, पीडीएफ से स्क्रीनशॉट ले लीजिए या पीडीएफ आपको मिल जाएगा टेलीग्राम चैनल पर, वहाँ से ले लीजिए। तो इसको आप अच्छे से शॉर्ट नोट में लिख भी सकते हैं। Okay, so thanks for watching.